इस वीडियो के अंतरकत हम लोग कुछ इंपार्टेंड और इमोशनल यानि भाव कूरिंदी वाक्यों का अंग्रेजी में अनुबाद करना सीखेंगे ताकि उसके माध्यम से हम दूसरे वाक्यों का भी अनुबाद का सकें दो सब पैतिस पर है अब हम तीनों फिर की समय मिलेंगे अब हम तीनों फिर की समय मिलेंगे अट वाट टाइम आप दी डे, आट वाट टाइम आप दी डे, आर वी त्री गोइंग तू, मीट नेक्स्ट, अगली बार, हम ऐसी दुनिया में रहते हैं, जहां कि नयतिक सद्गुनों कहान होता है, छती होती है, हम ऐसी दुनिया में रहते हैं, जहां कि नयतिक सद्गुनों कहान होता है, वेलें इने वर्ड, वेर मारर वाइरूस आर पूट्टु जीवपार्ड़ें, दोसव सांतिर, वह वस्तुता वीर है, तता उसुपाधि के लेपूनते आयोग्य, वह वस्तुता वीर है, तता उसुपाधि के लेपूनते आयोग्य, He is well worthy of the title, आपे ब्रेव हीर हो, वह वस्तुता वीर है, तथा उसु पाधी के लिए पुनते आयोगे He is well worthy of the title, आपे ब्रेव हीर हो 210, क्या वे दोनों युद्धिके इस नैदर से चकित और व्यतित नहीं हो गया होंगे क्या वे दोनों युद्धिके इस नैदर से चकित और व्यतित नहीं हो गया होंगे Where they both not taken by surprise, where they both not taken by surprise and confounded with this term of battle, इस नै युद्धिके दो से Where they both not taken by surprise and confounded with this turn of battle 249 तोपे तिव्रता से पढ़ती हैं Canons burst forth loudly, उन्होंने सत्रूपर दूहरी सक्ती से आक्रम नकिया They charge and attacked with redoubled विगोर, redoubled दूहरी, विगोर सास 241 मैं अपने खुले घाउं के बहते वे खून के कारण बेहोस हो रहा, I am fainting with the last of blood, I am fainting, fainting मुर्चित होना I am fainting with the last of blood, which my open wounds are letting out बहार रहा हैं, निकले जा रहा हैं मैं अपने खुले घाउं के बहते हुए खून के कारण बेहोस हो रहा हैं, I am fainting with the last of blood, which my open wounds are letting out 242 मैं उनकी सिगरता से मरहम पट्टी करवा देना चाहता हूं I wish them to be dressed quickly, I wish them to be dressed quickly, I wish them to be dressed quickly, कि जल्दी से तेजी के साथ उनका मरहम पट्टी हो जाए मैं उनकी सिगरता से मरहम पट्टी करवा देना चाहता हूं I wish them to be dressed quickly, 240, जंडे आकास में उड़ते हैं जंडे आकास में उड़ते हैं, दिभायनर्स flutter in the sky उसने अपने सत्रू के असब विद्रो की भावनाओं को कुचल देया He was able to check, रोक नेना, कुचल देना, the insolent spirit, insolent spirit, असब विद्रो की भावनाओं को कुचल देया, he was able to check, the insolent spirit of his opponent, उस विश्वास गाती को ततकार फांसी देने की आज्यादो, order अज्यादो, the immediate execution, order, the immediate execution of that traitor, ट्रेटर विष्वास गाती, द्रुही, आड़र, the immediate execution of that ट्रेटर, मैं इस आज्या का पार्म करूंगा, मैं इस आज्या का पार्म करूंगा, I will say this order, Ovet, I will say this order, Ovet, मैं इस आज्या का पार्म करूंगा, I will say this order, Ovet, 247, पिसाचे नि, यहांसे चले जाओ, पिसाचे नि, यहांसे चले जाओ, भीगा, यू बिच, पिसाचे नि, यहांसे चले जाओ, भीगा, यू बिच, अन्य सभी हवाएं, मेरी सेवा के लिए अरपित हैं, मतला मेरे, आधिपात्य मेरे, मेरे अधीन है, अन्य सभी हवाएं, मेरे सेवा के लिए अरपित हैं, अन्य सभी हवाएं, मेरे सेवा के लिए अरपित हैं, मेरे अधिपात्य में हैं, I have the rest of the wands at my own disposal, दो सवन चास मैं उसे खून रहित करके सुखी घास की तरह सुखा दोंगा, सुखा दोंगे, मैं उसे खून रहित करके, सुखी घास की तरह सुखा दोंगा, I will make him, I will make him bloodless, मैं उसे खून रहित कर दोंगा, I will make him bloodless, and without like hay, और सुखी घास की तरह सुखा दोंगा, मैं उसे खून रहित करके सुखी घास की तरह सुखा दोंगा, I will make him bloodless, and without, without सुखा हुआ, लाइक है, दो सब पच्छास, वह सबके द्वारा परित्यक्त किया जाकर, एक अभिशापित ब्यक्ति के समाज जीवन व्यतित करेगा, वह सबके द्वारा परित्यक्त किया जाकर, यानि सभी के द्वारा त्यागा जाकर, एक अभिशापित ब्यक्ति के समाज जीवन व्यतित करेगा, वो सभी के द्वारा परिट्यक्त होकर जिंदा रहेगा, वो सभी के द्वारा परिट्यक्त किया जाकर एक अभिशापित व्यक्ति के समाह जीवन व्यतीत करेगा, वो सभी के द्वारा परिट्यक्त होकर जीवन अपन करेगा, लाइक अभिशापित व्यक्ति के तरह, इस तरह से आपने देखा कि कुछ महत्यों पूर्ण वाक्यों का, जो हेंदी में अपने मन के भावनाओं को व्यक्त कर रहा है, उनको अंग्रेजी में किस प्रकार से ट्रांसलेट किया जाता है, उसकी क्या उप्योगिता है, कैसे हमें अपने द्यानी गीवन के अंतरगत उनको प्रियोग करना चाहिए, इन सारी बातों के लिए ट्रांसलेशन यानि हिंदी सेंग्रेजी का ट्रांसलेशन जानना आवस्यक है, इसरी की जितना अधिक हमारे पास साय तिक भास साय और चीजें होंगी, उतना आई यादिक हम अपने बोल चालकी सायली में और लेखन सायली में कुछा बनाएंगे, ठाएंक्य।